Hello dear students, welcome my YouTube channel skill classes में आज हम आपको पढ़ा रहे हैं class 9 number system और chapter 1। Chapter number system related chapter 1 से हमने कई सारे क्वेश्चन पीसीपीएस वीडियो में पढ़ा चुके हैं। अगर अभी तक आप वीडियो नहीं पढ़ पाए हो तो डिस्क्रिप्शन में आपको प्लेलिस्ट की लिंक मिल जाएगी, जहां से आप सभी वीडियो पढ़ सकते हैं। साथ में हमारे चैनल पर नए हो, अभी तक आपने सब्सक्राइब ना किया हो, सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, बेल आइकन ऑल पे प्रेस कर लीजिए, जिससे आपको नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। देखिए प्रीवियस क्वेश्चन में हमने एडिशन रिलेटेड एक क्वेश्चन पढ़ाया हुआ था, नंबर दिए गए थे, सेम वही नंबर आज हमने लिए हुए हैं और नंबर वही है, सिर्फ आपको उस क्वेश्चन में एडिशन के लिए कहा गया था और इस क्वेश्चन में सब्ट्रैक्ट करने के लिए कहा गया। और सब्ट्रैक्ट करना थोड़ा सा डिफिकल्ट है, इसलिए बहुत ध्यान रखिएगा, पूरा वीडियो देखिएगा जिससे क्वेश्चन आपको अच्छे से क्लियर हो जाए। देखिए जो भी नंबर आपको दिए जाए नंबर आप नोट कर लीजिए, two under root two plus five under root three, और इसे आप हमेशा ब्रैकेट्स पे नोट करेंगे। जब भी नंबर्स आपको दिए जाएं उनको आप ब्रैकेट पे नोट करिए। एंड की जगह देखिए सब्ट्रैक्ट कहा गया तो आप क्या साइन लगाएंगे, माइनस। उसमें एडिशन करने के लिए कहा गया तो प्लस लगाए थे, इसमें सब्ट्रैक्ट करने के लिए कहा तो माइनस लगा देंगे, ठीक है। और under root two minus three under root three, यहाँ पे नंबर नोट कर लेंगे। अब हम Solution करेंगे। जो भी ब्रैकेट्स में नंबर थे उनको आप ओपन कर लीजिए। तो ब्रैकेट ओपन करेंगे तो two under root two plus five under root three. और अब ध्यान देने की जरूरत है जो कि वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट वर्क है, बहुत बच्चे गलती करते हैं, इसलिए बच्चों आप ध्यान रखिएगा क्या करना है सब्ट्रैक्शन क्वेश्चन में। जब भी ब्रैकेट के पहले माइनस का साइन हो तो जो ब्रैकेट के अंदर साइन होंगे वो हमेशा चेंज हो जाएंगे, ध्यान रखिएगा। जैसे यहाँ पे प्लस under root टू लिखा हुआ है तो माइनस की वैल्यू जैसे ही अंदर जाएगी तो ये हो जाएगा माइनस under root टू, और ये माइनस की वैल्यू थी इसको आप प्लस लिख देंगे, यानी साइन जो भी होगा उस साइन को चेंज कर देंगे। जब भी ब्रैकेट आप ओपन करेंगे और ब्रैकेट के पहले माइनस का साइन हो तो आप ब्रैकेट के अंदर जो भी साइन होंगे उनको चेंज कर देंगे, क्योंकि माइनस प्लस का मल्टीप्लीकेशन करेंगे तो माइनस हो जाएगा और माइनस माइनस का मल्टीप्लाई करेंगे तो प्लस हो जाएगा। बस यहीं पर आपको ध्यान देना कि इस स्टेप में गलती बिल्कुल भी ना हो। चलिए अब देखिए नेक्स्ट नेक्स्ट स्टेप और उसका Solution समझ लीजिए। सबसे पहले जो under root टू की वैल्यू हो सिर्फ आप उनसे ही Solution करेंगे। तो देखिए यहाँ पर under root टू है और यहाँ पर भी under root टू है, अब इनको ही सिर्फ Solution आपको करना है। तो देखिए under root टू में यहाँ पे टू under root टू लिखा हुआ है और यहाँ पर कोई भी नंबर नहीं है, तो नंबर अगर कोई ना हो तो वहां पे वन हिडन होता है, आप वन मान सकते हैं। तो टू under root टू से ये माइनस का वन under root टू है तो माइनस हो जाएगा, क्योंकि प्लस में ये माइनस पे है, तो टू में से वन माइनस करेंगे तो वन आ जाएगा, तो वन under root टू लिख सकते हैं, ठीक है, क्योंकि प्लस की वैल्यू वैल्यू यहाँ पर बड़ी है, ग्रेटर नंबर है, इसलिए प्लस का साइन ही लगाएंगे, वन under root टू, ठीक। नेक्स्ट अब देखिए यहाँ पर under root थ्री है तो under root थ्री से ही सॉल्यूशन करेंगे। ध्यान रखिएगा जब भी under root वाली जो वैल्यू होगी under root से ही सॉल्यूशन होगी। अगर ना होता, मान लीजिए यहाँ पर under root फोर या under root सिक्स या under root सेवन लिखा होता तो बिल्कुल आप सॉल्यूशन नहीं करते, आप इस नंबर को भी ऐसे ही नोट कर देंगे और इस नंबर को भी ऐसे ही नोट करेंगे, दैट इज आंसर. लेकिन नंबर है तो आप सॉल्यूशन करके ही आंसर लिखेंगे। तो फाइव under root थ्री देखिए प्लस में है और ये क्या है, ये भी प्लस में, तो दोनों प्लस प्लस के हैं तो प्लस कर दीजिए। फाइव में से थ्री प्लस हो जाएंगे, ये plus eight under root three, that is answer. I hope ये क्वेश्चन समझ में आ गया, बिल्कुल इजीली है, बस सब्ट्रैक्शन पे ध्यान रखना है कि माइनस का साइन लगाएंगे और ब्रैकेट के अंदर जो भी साइन दिए जाएंगे उन साइन को चेंज कर देंगे। प्लस है तो माइनस लिख देंगे, माइनस है तो प्लस लिख देंगे और जो वैल्यू आएगी उस वैल्यू को इसी तरह सोल्यूशन कर लेंगे। ठीक है, बस ये ध्यान रखिएगा under root under root वाली वैल्यू जो होगी सेम उनको ही सोल्यूशन करना है। अगर ना होती तो सेम आप वही डिजिट नोट कर देते, दैट इज आंसर. तो I hope ये दोनों क्वेश्चन एडिशन वाला भी और सब्ट्रैक्शन वाला, अगर आप पार्ट वन एडिशन नहीं समझ पाए तो ऊपर आई बटन में भी लिंक मिल जाएगी, नीचे डिस्क्रिप्शन में भी लिंक हमने प्रोवाइड की हुई है, वहां से भी आप सभी क्वेश्चन समझ सकते हैं। हमारे चैनल को आप अपने क्लास फ्रेंड जो भी बच्चे पढ़ रहे हैं उनको शेयर भी कर दीजिए, जिससे वो भी वीडियो अच्छे से पढ़ सकें, समझ सकें, जिससे हमको भी कोई प्रॉब्लम ना हो। Thanks for watching this video.